गाइज यात्रा हुई हमारी स्टार्ट लालसोट से बस आप देख सकते हो और तीन बसती तीन बसों में, ह Forsch सो यात्री अभी पोचने वाले हरी दु wz्री द्वार हम पोच चुके हैं यह मारी दंब ध्रमसाला और हम जा रहें हर की पेड़ी नहाँने सारे लाक्री court गाइस अभी हम पोच हो dodate ऊहरें लहांने और आप देख lots לern हमारा टेमपू आ चुका है हमने टेमपू कर लिए आठ मेंबर है टोटल हम एक एक ग्रूप जाएगा तो यह हमारा टेमपू है और बस से कुछ सामान लेंगे कपड़े वगरा जो भी वहां चंडाने का सामान और इस टेमपू में रखेंगे और फिर हरकी पेड़ी पहुंच के वहां नाने गए और ना के भाई सारे यात्रिकुद को पवित्तर फील कर रहे थे और सारे पाप दूल गए सब एसे बोलते हैं तो मैं भी यह मानता था और पहुच गए भाई नाने अवागे देख सकते हो गाईज हम लोग पहुच चुके हरकी पेड़ी हरी दुआर और यहां पे अभी हम इसनान करेंगे तो नीचे काफी सारी भीठती आप देख सकते हो और पानी बहुत थंड़ा था पानी बहुत तेजी से बै रहा था और देख सकते हैं और भाई यहां पर पानी का बहुत तेट था जिसको तेरना आता है वो बीच में जाके नारे जिसे नहीं तेरना आता है वो सांकल पकड़ के नारे थे और मैं भी वहां पर रिल सुट कर रहा था तो आप देख सकते हो नजारा कितना प्यारा लग रहा था और मैं तो यहां पर फोटो सुट भी कर रहा था पानी ठंडा है और भीड बहुत जादा है तो बैसाब मैं जा रहा हूं नीचे नाने और इनी कपड़ों को पहन के ना हुगा और कपड़े दो कि यहां से जल लेके जाते हैं उनके लिए सारी चीजे शली चीजे मिल जाती है और अपने आने के त्यारी कर से खोल और यह आमाले कंड़े और को यह मैं आपको बता दूंति कंड़े और वीर और सारे य impressION रहां और भाई पानी है बिल्कुल थंडा गाईज पापा जी इस नान करने के बाद शिव जी के उपर जल चंडा रहे थे और फिर मेरा नम्मर आ जाता नाने में तो भाई यहाँ पे सांकलती में इसका इस्तेमाल कर रहा था क्यों पानी का बहुत तेट था और सारे लोग यहाँ प है फिर पापा बोले कि अब निकल जा मुझे क्या एक गंठा हो गया था नाते नाते तो मेरे पैर हाथ ठंडे होगे बीमार हो जाएगा तो फिर मैं फाइनली बाहर आ गया यहां से नादो के बाई जा रहे हैं जल बल चंडा दिया है यहां पर मंदिर ते कापी होगा जल च पर आगे और उपर से आपको इब सीन दिखा दू बहुत ही खतर ना आगा वैसा देखने लाइक से ने यह देख सकते हो भी हम वापिस जा रहे ना दो के और बसों की पास चलगे पर पुर आफडेट देंगे आपको ना राइज एक बार सीन यहां से देखो उपर आने के ब पानी कितना सारा है बाई उपर पानी नीचे पानी और पबलिक कितनी सारी नारी है यह देख सकते हूं यह गेट था इस गेट से नीचे उतर के इधर से हम वह आ जाके नाके वापिस आगे और अब यहां से टेम्पू लेंगे और वापिस मंदर बें और यह टेम्पू हमने ल अभी हम पाउन धाम धर्मसाला में रुके हुए हैं और इसी के अंदर ये मंदिर है इसे सीस महल बोलते हैं और बाई चार उत्रब सीसे हैं और यहाँ पर सारे देवजीताओं पूर्टियां जिसे किष्ण वगवान बजरंग बनी तो गाइज मैं आपको बता दूँ अभी हम पाउन धाम धर्मसाला इसके अंदर मंदिर भी है तो मंदिर में आ चुके ना दो के हरकी पेड़ी जाके ना के वहां से मागए और अभी आपको पूरे मंदिर के ना जितने भी भगवान उनके दर्शन कराऊना तो आप भाई दर्शन करते जाना और मैं आपको वीडियो मे आख व्यां तो मैं चरहता हो दर्शन है इस साइड है डिवार में सीसे और मंदिर लागी चमक दमक वाला का देख रहात हैं कि दोयार गाईज ये मंदिर है पहुंदाम धरमसाला के अंदर और ये इसको सीस महल और सीस मंदिर बोलते हैं क्यों बोलते हैं गाईज चारों तरफ सीसे लगे हुए हैं दिवार में उपर छट से लेके दिवारों पर लेके चारों तरफ सीसे हैं और सब की मूरतियां अंदर है जैसे क दमक वाला था में तब उस्ते पागल हो गहाँ आप संकर गोवान जी भी है और गनेश जी भी है आप देख सकते और इधर कि वोले बाबा और पार्वत्ती कि यह देख सकते हो और इधर और गाइज इसके अंदर एक प्यारासा सीवलिंग है और उसके उपर की डिजाइन बहुत ही खतरना का चारो तरफ सीसे ही सीसे यह देख सकते हो और भाई मैं तो गुस्ता ही बाई चमक दमक देखके ही पागल हो जा बाई चारो तरफ मतली पता भी नहीं था गेट कहाँ से है अगर जीसे कोई cloud को मैं आदमी होना तो भाई वह सीसे कही टक्रा भी जाए ना तो भी कुए बड़ी बात नहीं थी क्यों यहां पर गेट का ही पता राप नहीं लगता क्योंगत inter बाहर का व्यू देखना बाहर का भी बहुत प्यारा व्यू है और बाई क्या बताएं सच में देख मैंने फिर टच किया तब जाके पता लगा इदर भी सीशा है तो गुमते गए और सारे देव देवताओं के दसमें देख सकते हैं भाई सीशे में मताजी की मूर्ति है और इसे क dwelling की मूर्ति में आएंगे तो यह आदा की मूर्ति भी बहुत ज्यादा दीखेगी आपको देखो इसलिए इसको सीश महल बौलते हैं इस लिए इसको सीश महल ओलते हैं और इस साइड भी इतनी यह मूर्ति आं एधर और वड़ी है ना उसका मेन गेट यह देख सकते हो पूरा मंदिर सीसो का बना वाई है इसके अंदर गुषते भाई पता ने क्या मुतला समझी नहीं खाता तो गाइज यह हमारी द्रमसाला है पाउन दाम द्रमसाला और बहुत बढ़ी है बाहर का लुक आप देख सकते हो अभी अंदर जाक क्योंक रुख़ों सभे और नीचे हमारा वर यहां पर ऊंद में निकलेंगे तो निकले तो दूम इतने बड़ हैं और यह वाले बेड़ है और अभी हम आराम कर रहे हैं और खाना बन गया तो सारे यातरी खाना खाने जा रहे हैं और अभी आपको बताएंगे खाने में क्या-क्या बना और कितने सारे कैसी-कैसी बेउस्ता सारी आपको देखने को मिलेगे ओके